इस संसार में हम खाली हाथ आते हैं और खाली हाथ चले जाते हैं तरह तरह के जतन करके हम हर तरह के वस्तमें और माया पालेते हैं राजनिती में, धर्म छेतर में, कला छेतर में सम्मान तो मिल जाता है लेकिन वास्तविक्ता में ये संसकार परकने की जगए सब खोखले सिद्ध होते हैं जिस छेत्र में हमें आदर के साथ जोड़ा जाता है उसी जगए पर हम विफल हो जाते हैं वहीं वास्तविक्ता इस भजन में प्रभू की प्रेड़ना से मैंने लिखने की कोशिश की है एक-एक शब्द पे गौर करें और भजन का आनंद लें जब राम गुण गाया नहीं गायक हुआ तो क्या हुआ मामा अप मन भाया नगी लायक हुआ तो क्या हुआ जब राम गुण गाया नहीं गायक हुआ तो क्या हुआ बढ़ लिख के बाते ग्यान की बढ़ लिख के बाते ग्यान की अभि मान मन में भर लिया अभि मान मन में भर लिया पढ़ लिख के बाते ग्यान की अभी मान मन में भर लिया जावे न मन से द्वेश तो गुरुवर हुआ तो क्या हुआ जब राम गुन गायान गी गायक हुआ तो क्या हुआ लायक हुआ तो क्या हुआ घर छोड़ कर त्यागी बना छोड़ा न चंचल कामिनी जग छोड़ कर त्यागी बना छोड़ा न चंचल कामिनी जग छोड़ के त्यागी बना घर छोड़ के त्यागी बना छोड़ा न चंचल कामिनी वैराग जब भी कर नगी त्यागी हुआ तो क्या हुआ जब राम गुण गायान गी गायक हुआ तो क्या हुआ लायक गुआ तो क्या हुआ और यह अंतीम पंक्तियां है एक ऐसा संदेश जो हर इंसान ने अपने मन में सोचना चाहिए यह कितनी बड़ी बात है कर के दया दयालने ये मानुष जनम दिया करके दया दयाल ने ये मानुश जनम दिया हमें ये मानुष जनम दिया उसकी करेना बंदगी उसकी करेना बंदगी बंदा हुआ तो क्या हुआ जब राम गुण गाया नगी गायक हुआ तो क्या हुआ गायक हुआ तो क्या हुआ मा बाप मन भाया नगी लायक हुआ तो क्या हुआ गुरुवल हुआ तो क्या हुआ त्यादी हुआ तो क्या हुआ बन्दा हुआ तो क्या हुआ जब राम गुण गाया नहीं फिर गायक हुआ तो क्या हुआ हम जैसा दिखाते हैं समाज में अपने आपको अगर आप कथनी और करनी में जब फर्क हो जाता है तो उस इनसान की जो फरिवाशा है वो पूर्ण नहीं है अपूर्ण है बस यही संदेश इस भजन से था अपने विचार जरूर लिखें फिर नए भजन के साथ आपसे मुलाकात होगी जैश्री राधे जैश्री शाम